नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। इस वक्त की बड़ी खबर दिल्ली के तिहाड़ी चीफ मिनिस्टर के लिए बड़ा खतरनाक साबित होने वाला है, क्योंकि तमाम मीडिया में, टेलीविजन चैनलों पे, सोशल मीडिया पे एक खबर जंगल की आग की तरह फैली है। वो ये कि Aam Aadmi Party का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक बड़ा लीडर वो भारतीय जनता पार्टी के संपर्क में है, लेकिन साथ ही साथ ये भी बताया जा रहा है ये शख्स ऐसा है जिसका ये शराब घोटाले में फंसे तमाम लोगों पे अच्छा खासा प्रभाव भी है। सारे लोग अंक गणित बीज गणित का फॉर्मूला लगा रहे हैं कि वो शख्स कौन हो सकता है। सारी शक की सुई राघव चड्ढा के ऊपर, क्योंकि जब से केजरीवाल जेल गए तब से राघव चड्ढा वो गायब हैं। ठीक वैसे ही जैसे गधे के सिर से सींग गायब होती है, सरपट पता ही नहीं वो कहां है। एक ट्वीट किया उसके बाद गायब। बताया गया कि कुछ इलाज के लिए गया था विदेश, शायद पहली होली थी, होली के समय की बात है। अपनी नवी नवेली पत्नी के साथ वो होली मना रहा था, बिल्कुल मनाना चाहिए। पत्नी वापस आ गई, इलाज चालू है। कहां छिपा हुआ है, क्यों छुपा हुआ है, ये सारी कहानी ये मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन ये समझने की बात है कि ये जो इस तरह की खबर क्यों आ रही है और क्यों केजरीवाल ये राजनीति का नटवर लाल है, उसको ये पहले से ही मालूम था कि इस्तीफा मैंने दिया नहीं कि ये बवाल पार्टी के अंदर ही मच जाएगा। अब आप समझिए कि अरविंद केजरीवाल इस्तीफा क्यों नहीं दे रहा है, क्योंकि उसको मालूम है कि जैसे जैसे उसकी पकड़ पार्टी और सरकार के ऊपर कमजोर होगी, लोग एक के बाद एक डिच करके निकलते चले जाएंगे। अभी एक दिन पहले एक मंत्री ने इस्तीफा दिया, क्या कहा उसने? बहुत अपमानित होना पड़ता है पार्टी के अंदर, एमएलए की सुनी नहीं जाती, अब तो बताया जा रहा है कि भाई कई सारे पार्षद, वो तो राम जंतर मंतर के प्रोटेस्ट के दिन ही साफ साफ दिख गया कि न सारे विधायक उस उपवास में आए, न सारे पार्षद आए, न उनके कोई समर्थक आया। कुछ लोग पहुंचे, ढाई सौ तीन सौ की भीड़ पहुंच पाई थी। कहां ये लोग बवाल काट रहे थे कि पूरा, पूरी दिल्ली जो है उपवास के लिए आने वाली है। तो कहने का मतलब ये है कि राजनीति बड़ी ही निर्मम चीज है। हाथ से सत्ता, हाथ से पावर फिसला नहीं कि दोस्त दुश्मन बन जाते हैं। ऐसे वैसे दोस्त नहीं जो आपके साथ कस्में लेते हैं, वो दोस्त भी आपके दुश्मन बन जाते हैं। राजनीति तो इतनी बड़ी जहरीली चीज है कि पति पत्नी के संबंध को खराब कर देती है। पति पत्नी आपस में कंपटीशन करने लग जाते हैं। तो ये नशा कुछ और लेवल का है और यही रीजन है कि केजरीवाल को अच्छी तरीके से मालूम था कि मैं कमजोर हुआ और पार्टी छिन्न भिन्न हो जाएगी, फिर ये पार्टी बचने वाली नहीं है। तो कौन है वो शख्स जो अरविंद केजरीवाल को डिच करने जा रहा है? ऐसा शख्स जो इस शराब घोटाले के कई सारे लोगों के ऊपर एक अच्छा खासा प्रभाव रखता है। स्टोरी की जितने भी खबर आई अभी तक इस शराब घोटाले से जुड़ी हुई, उसमें तो जो बचे हुए हैं बाहर, उसमें तो राघव चड्ढा ही सबसे हिट व्यक्ति समझ में आते हैं। क्यों? शराब घोटाले की मीटिंग्स के दौरान यह भी बताया गया कि चड्ढा उसको कोऑर्डिनेट किया करते थे। यह भी बताया गया कि किस तरीके से यही फॉर्मूला पंजाब में लागू किया गया। और जब पंजाब में लागू किया गया तो पंजाब में तो सिर्फ नाम के चीफ मिनिस्टर भगवंत मान हैं, पीछे से तो यही सरकार चला रहे थे। इनको भेजा ही गया था इसी काम के लिए कि भगवंत मान के पीछे। लेकिन मैं सुन रहा था कई सारे रिपोर्टर्स को, क्योंकि टेलीविजन पे चल रहा है भाई वो कौन शख्स हो सकता है, तो सारे रिपोर्टर्स ये कह रहे हैं कि राघव चड्ढा नहीं हो सकते। राघव चड्ढा सबसे क्लोज व्यक्तियों में से हैं। वो तो इस बात के लिए कई सारे Aam Aadmi Party के अंदर कई सारे लीडर्स इस बात से खफा रहते हैं कि अरविंद केजरीवाल थोड़ा ज्यादा ही भाव देते हैं राघव चड्ढा को, तो राघव चड्ढा नहीं हो सकते। तो एंकर्स पूछ रहे हैं अपने अपने रिपोर्टर को जो Aam Aadmi Party को कवर करते हैं, वो बता रहे हैं कि पता नहीं कौन है। भाई रिपोर्टिंग क्यों करते हो, इतनी बड़ी खबर आ रही है, आप गेस तो कर लो। सवाल दूसरा है, अभी राघव चड्ढा को अगर वो इतना क्लोज है, अगर अरविंद केजरीवाल उसको सारी चीजें शेयर करते हैं और उनको एक बहुत ही अहम लीडर मानते हैं पार्टी के लिए, तो फिर उसको तो अभी सड़कों पे होना चाहिए था। सारे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस वो चड्ढा को ही करना चाहिए था, वो गायब है, आया तक नहीं, बयान तक नहीं। संजय सिंह बाहर आते तो ट्वीट कर देता है। तो इसका मतलब है कुछ खिचड़ी पक रही है। और खबर यह आ रही है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया नहीं, कई सारे लोग पार्टी छोड़ छोड़ के अलग-अलग जगह पे निकल लेंगे। अभी हाल में हरभजन सिंह बने सांसद, एक ट्वीट तक नहीं किया है, प्रोटेस्ट में शामिल नहीं हुए। कहां है स्वाति मालीवाल? वो तो बड़ी नजदीकी मानी जाती है अरविंद केजरीवाल की, वो भी नदारत, वो भी गायब, सीन में नजर नहीं आ रही। तमाम राज्यसभा के सांसद वो गायब हैं, पुराने लोकसभा के जो सांसद थे वो भी गायब हैं। संजय सिंह को छोड़ के कोई भी ऑफिशियल व्यक्ति केजरीवाल के प्रोटेस्ट में शामिल नहीं हो रहा है। और जो कोई छोड़ रहा है उसको आप कह रहे हो कि भैया देखिए उसको ईडी के प्रभाव से नहीं। लेकिन खेल इसलिए खराब हुआ इन सारी चीजों के ऊपर, इसके साइकोलॉजिकल रेमिफिकेशन को समझिए कि जो Vigilance डिपार्टमेंट ने एक्शन लिया, अरविंद केजरीवाल कमजोर है, अरविंद केजरीवाल कमजोर हो गया, जेल से सरकार नहीं चल रही है, उसका एक क्लासिक एग्जाम्पल पेश किया गया Vigilance डिपार्टमेंट की तरफ से। केजरीवाल के सबसे खासम खास उसके राजदार Bibhav Kumar, उसका पीए, उसको Vigilance डिपार्टमेंट ने सैक कर दिया। न पार्टी कुछ कर सकी, न केजरीवाल कुछ कर सके। और ये जो बड़े-बड़े बातें कहने वाले, डींगे हाँकने वाले, ये सौरभ भारद्वाज, संजय सिंह और ये तमाम लोग, ये लोग भी इस एक्शन के खिलाफ कुछ नहीं कर सके। पीए गया और इसका साइकोलॉजिकल इंपैक्ट बाकी लीडर्स पे इस तरीके से है कि जब केजरीवाल का सबसे खासम खास व्यक्ति वो नप गया, हम किस खेत के मूली हैं। और क्या लिखा आया खबर में, The NCT's Directorate of Vigilance has terminated the services of Bibhav Kumar, personal secretary of jailed Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal, over a 2007 case registered against him.
The termination order of Kumar was signed by the Special Secretary Vigilance YVVJ Rajshekhar. Kumar was accused by one Mahesh Pal, a government servant, of obstructing him from discharging his duty and abusing him. A case was reportedly registered in this regard. It further stated that a background check of the personal staff of minister should be conducted and verified before engaging non-government officials. क्या अजीब जस्टिस है ये, न्याय, डिवाइन जस्टिस। मैं बार बार कहता हूं, Arvind Kejriwal के सबसे खासम खास व्यक्ति को सैक किसके आदेश पे किया जा रहा है? तो ये YVVJ Rajshekhar, याद आया नाम आपको? ये स्पेशल सेक्रेटरी Vigilance डिपार्टमेंट है। ये शीश महल का बवाल जब हुआ, ये शराब घोटाले के जो फाइल्स इसकी जांच में लगे हुए थे, और कुछ दिन के लिए जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था कि ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर अधिकार दिल्ली सरकार का रहेगा, तो उस 10 दिनों में क्या किया गया था? इस व्यक्ति के ऊपर तमाम तरह के अनर्गल आरोप लगाए गए। इनके जूनियर्स को कहा गया कि तुम इसके पास फाइल लेकर के नहीं जाओगे, सीधे इधर आओगे। यहां तक कि रात के अंधेरे में इनके दफ्तर के अंदर केजरीवाल ने अपने चमचों को भेज के फाइलें फोटोकॉपी करवाई थी। ये वही Rajshekhar हैं, ये वही Rajshekhar हैं जिनको आपने पनिश किया जाए इस तरह की रिपोर्ट्स, इसको आपने सैक कर दिया एक तरीके से। लेकिन यही है बुरे काम का बुरा नतीजा। केजरीवाल कुछ नहीं कर पाए। ये व्यक्ति कैसे इसको अपॉर्चुनिटी मिलता है? Bibhav Kumar क्या है? वो एक प्राइवेट पर्सन है, वो कोई सरकारी अधिकारी नहीं है। कानून का हवाला दिया गया कि जिस किसी व्यक्ति, नॉन गवर्नमेंटल व्यक्ति को अगर आप पीएपीएस बनाते हो तो उसकी बैकग्राउंड चेकिंग जरूरी है। आपने करवाया था? नहीं करवाया। क्यों? आपको लग रहा था कि हम तो यहां के शाहजहां हैं, औरंगजेब हैं, हम तो दिल्ली के बादशाह हैं, मालिक हैं, जो मन आएगा वो करेंगे। नप गया। और ये जो फैसला लिया गया, Bibhav Kumar को सैक किया गया, ये Aam Aadmi Party के कार्डर्स, लीडर्स, नेताओं, पार्षदों, भैया आप ये समझिए, Bibhav Kumar के सामने मंत्री भी Bibhav Kumar को फोन करके अपॉइंटमेंट लेता था, बड़े बड़े मंत्री।
ये आतिशी, सौरभ भारद्वाज, मिलना है इनको केजरीवाल से, ये रा, रास्ता है। बिना विभव के कुछ नहीं होता था। जो लोग पार्टी को जानते हैं वो इस चीज को समझ रहे हैं। और जब इतना बड़ा विकेट गिर गया तो सारे लोग हताश हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा, जैसे आजकल पतझड़ में सूखे हुए पत्ते झड़झड़ गिर रहे हैं, Aam Aadmi Party से ऐसे ही नेताओं का एक्सोडस शुरू हो जाएगा। मतलब पार्टी छोड़ के सब अपनी जान लेकर के भागना शुरू कर देंगे। आप देखते रहिए capital tv, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।